श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यः कवितार्किककेसरी वेदान्ताचार्यवर्यो मे सन्निधत्तां सदा हृदि। आज श्रीस्तुति के चौदहवां श्लोक का हम अर्थ सहित देखने वाले हैं। वेदांत देशिक से विरचित इस अद्भुत ग्रंथ में, इस अद्भुत स्तोत्र ग्रंथ में एक एक श्लोक भी हमारे लिए विलक्षण रहता है। उस प्रकार ये भी श्लोक है। श्लोक इस प्रकार है। आलोक्यत्वामृतसहजे विष्णुवक्षस्थलस्थां शापाक्रान्ताः शरणमगमन् सावरोधाः सुरेन्द्राः लब्ध्वा भूयस्त्रिभुवनमिदं लक्षितं त्वत्कटाक्षैः सर्वाकारस्थिरसमुदयां सम्पदं निर्विशन्ति। आलोक्य त्वाम् अमृतसहजे विष्णुवक्षस्थलस्थां शापाक्रान्ताः शरणम् अगमन् सावरोधाः सुरेन्द्राः लब्ध्वा भूयः त्रिभुवनमिदं त्रिभुवनम् इदं लक्षितं त्वत्कटाक्षैः सर्वाकारस्थिरसमुदयां संपदं निर्विशन्ति। अत्यद्भुत शब्दों का प्रयोग है। हे अमृत सगजे, ऐसा संबोधन है। अमृत के साथ उत्पन्न हुई, अमृत के अमृत के बहन, ऐसा अर्थ में अमृत सहजे शब्द का प्रयोग संबोधन में बहुत सुंदर है। अमृत सहजे हे लक्ष्मी, अमृत के साथ उत्पन्न हुई हे लक्ष्मी, त्वाम विष्णुवक्षस्थलस्थाम आलोक्य, तुझे विष्णु के वक्षस्थल में बैठी हुई तुझे देखकर, मैं पहले ही दो श्लोक पहले अर्थवर्णन करते वक्त कहा था कि पश्यताम सर्वदेवानां ययौ वक्षस्थलम हरे हे। इस प्रकार सब देवताएं देखते वक्त विष्णु के वक्षस्थल में जाकर बैठ गई लक्ष्मी जी क्षीराब्धि मंथन के पश्चात। बैठने के बाद देवताएं सब देख रहे हैं। विष्णुवक्षस्थलस्थाम त्वाम आलोक्य शापाक्रांताः, दुर्वास महर्षि के शाप की वजह से सब अपनी शोभाओं को नष्ट करने वाले या ऐश्वर्यों से नष्ट होकर, ऐश्वर्यों से भ्रष्ट होकर रहने वाले जो सुरेंद्र प्रभृति लोग हैं, इंद्र प्रभृति लोग हैं, वो अपने अपने पत्नियों के साथ आकर आपकी शरणागति किए हैं, तुझे देखकर तुरंत आकर आपकी शरणागति किए हैं, क्योंकि उनको मालूम है लक्ष्मी जी के सिवाय हमारे पास कोई उपाय नहीं है। वही अशरण्य शरण्या है, हमारी इस परिस्थिति से हमें मुक्त करने वाली एकमात्र देवता है तो लक्ष्मी जी हैं। ऐसा सावरोधाः सुरेंद्राः, अपने अपने औरतों के साथ रहने वाले इंद्र प्रभृति लोग, इंद्र प्रभृति देवताएं सब, इंद्र वरुण यम इत्यादि सब लोग, सुरेंद्राः सावरोधाः, अवरोध यानी पत्नी है, अवरोध यानी गृहस्थ जीवन में अवरोध यानी उनके उनके कंसोर्ट, अंग्रेजी में जो कहते हैं कंसोर्ट, उनके पत्नी, उसे अवरोध शब्द से कहते हैं। सावरोधाः अवरोधों के साथ रहने वाले देवताएं, सा अवरोध, अवरोधेन सह वर्तते इति सावरोधः, सावरोधाः बहुवचन। सुरेंद्राः का मतलब इंद्र तो एक ही है, परंतु इंद्र और अन्य देवताएं, ऐसा मतलब है। अपने अपनी पत्नी के साथ आकर भगवान और लक्ष्मी जी दोनों को शरणागति किए थे। सावरोधाः सुरेंद्राः विष्णुवक्षस्थलस्तां त्वाम आलोक्य हे अमृतसगजे शापाक्रांताः सावरोधाः सुरेंद्राः शरणमगमन्, ऐसा अन्वय है। संस्कृत में ही पढ़ेंगे तो भी आनंद आएगा। देखिए, हे अमृत सगजे विष्णुवक्षस्थलस्तां त्वाम आलोक्य शापाक्रांताः सावरोधाः सुरेंद्राः त्वाम शरणम अगमन, आपके पास आकर शरणागति किए थे। और बाद में क्या हुआ, शरणागति का फल क्या हुआ? लब्ध्वा भूयस्त्रिभुवनमिदं लक्षितं त्वत्कटाक्षैः, त्वत्कटाक्षैः लक्षितं त्रिभुवनमिदं भूयः लब्ध्वा, आपकी कटाक्ष से लक्षित अर्थात देखी हुई इस संपूर्ण दुनिया को, तीन भुवनों को, भूर्भुवस्वः त्रिभुवनमिदं त्वत्कटाक्षैः लक्षितं त्रिभुवनमिदं, अर्थात आपके कटाक्ष से पवित्र होकर, पवित्रित होकर रहने वाले इस भूर्भुवस्वर इत्यादि तीनों लोगों को भूयः लब्ध्वा, पहले जैसे नष्ट हुआ वैसे ही फिर से प्राप्त किए हैं। नष्ट हुआ उसमें बहुत दुख हुआ, अभी फिर से लक्ष्मी जी की कटाक्ष की वजह से प्राप्त किए। इंद्रादियों को कटाक्षित की और दुनिया को भी कटाक्षित की, जिसे पाना है उसे भी कटाक्षित की, जिसको पाना है उनको भी कटाक्षित की। तो क्या हुआ, परिणाम क्या हुआ? सर्वाकार स्थिर समुदयाम पृथ्वीम, इस भूमि बाद में क्या हुआ? हर प्रकार से स्थिर परमानेंट समुदयाम उत्कर्षता को प्राप्त करने वाली, अभ्युदय को प्राप्त करने वाली इस दुनिया को, अर्थात इस तीनों भुवनों को, अर्थात तीनों संपत्तियों को, संपदम, संपद शब्द स्त्रीलिंग है इसलिए समुदयाम स्थिर समुदयाम, समुदय यानी उत्कर्ष अर्थात उसकी भलाई, वो भी किस प्रकार की भलाई? स्थिर भला, सदा के लिए रहने वाली ऐसी भलाई, ऐसे एक ऐश्वर्यवती संपत्ति को प्राप्त करके अभी भी निर्विशंति अनुभव कर रहे हैं, आराम से उसको भोग उपभोग कर रहे हैं, अनु, अनुभव कर रहे हैं। ऐसा मतलब निर्विशंति। ये निर्विशंति, निर्विशन शब्द बहुत सुंदर शब्द है, विशुद्ध धातु है, नी उपसर्ग आएगा तो अनुभव करना ये अर्थ निकल जाता है। सामान्यतः विशंति यानी प्रवेश करना, विशुद्ध धातु का अर्थ। उपसर्ग की वजह से धातुओं में अर्थ में परिवर्तन आता है, ये सहज है। उस आ, उस क्रम से इधर निर्विश निर्विशति निर्विशति निर्विशन, ये शब्द को ज़्यादा न ज़्यादा प्रयोग वेदांत देशिक अपने ग्रंथों में किए हैं। निर्विशन मंदमंदम निर्विशति, ऐसा प्रयोग वेदांत देशिक जी के ग्रंथों में अधिक मिलता है। बाकी एक आध कवि कहीं कहे तो हैं, परंतु ज़्यादातर इसका सुंदर प्रयोग वेदांत देशिक जी ने किया है। सर्वाकार स्थिर समुदयाम संपदम, किस प्रकार की संपत्ति को इंद्रादि फिर से प्राप्त किए कि हर दृष्टिकोण से, हर ओर से स्थिर समृद्धि को प्राप्त करने वाली संपत्ति को इंद्रादि लोग अनुभव कर रहे हैं। भगवान और भगवती लक्ष्मी जी की कटाक्ष की वजह से वो संपत्तियां स्थिर समुदया स्थिर समुदया बन गई है, ऐसा अर्थ इस श्लोक से निकलता है। अर्थात हम भी लक्ष्मी जी की कृपा कटाक्ष के लिए पात्र बने, लक्ष्मी जी की सेवा किए करें और लक्ष्मी जी की उचित सेवा करने से अगर उनकी दृष्टि को प्राप्त करें, हमारी संपत्तियां भी स्थिर रहेंगे और हर ओर से एक एक भी संपत्ति दुगुणित, तिगुणित और षड्गुणित और शतगुणित, सहस्रगुणित होते रहेंगे, कभी कमी नहीं होगी। ऐसी स्थिति को लक्ष्मी जी हमें भी प्राप्त करें, ऐसी प्रार्थना करके भक्तों को इस प्रकार के सुंदर श्लोकों को बार बार रटन करने के अनुरोध करते हुए विरत होता हूँ। फिर से एक बार श्लोक पढ़ेंगे। आलोक्यत्वामृतसगजे विष्णुवक्षस्थलस्थां शापाक्रान्ताः शरणमगमन् सावरोधाः सुरेन्द्राः लब्ध्वा भूयस्त्रिभुवनमिदं लक्षितं त्वत्कटाक्षैः सर्वाकारस्थिरसमुदयां सम्पदं निर्विशन्ति। कवितार्किकसिंहाय कल्याणगुणशालिनि श्रीमते वेङ्कटेशाय वेदान्तगुरवे नमः।